शीर्ष कमांडर फुआद शुकर के मारे जाने से गुस्साए हिज़बुल्लाह ने गुरुवार देर रात इस्राइल पर दर्जनों रॉकेट से हमले किए, लेकिन केवल पाँच रॉकेट ही इस्राइल में प्रवेश कर पाए। इस्राइल के रक्षा बलों के अनुसार रॉकेट हमलों में किसी तरह के नुकसान या किसी नागरिक के घायल होने की खबर नहीं है। वहीं इस्राइल ने भी जवाबी कार्रवाई में दक्षिणी लेबनान के येटर में हिज़बुल्लाह के रॉकेट लॉन्चर पर हमला किया। बता दें कि इस्राइल के गोलान हाइट्स में फुटबॉल मैदान पर हिज़बुल्लाह द्वारा किए गए हमले में 12 बच्चों की मौत हो गई थी, जिसके बाद इस्राइल ने हिज़बुल्लाह के शीर्ष कमांडर फुआद को बेरूत में मार गिराया। फुआद के मारे जाने के बाद हिज़बुल्लाह और इस्राइल के बीच तनाव बढ़ गया है। फुआद की मौत के 48 घंटे बाद हिज़बुल्लाह ने इस्राइल के पश्चिमी गैलीली पर रॉकेट हमले किए और इसकी ज़िम्मेदारी भी ली है। हिज़बुल्लाह ने दावा किया है कि उसने पहले लेबनान के चामा गाँव में इस्राएली हमले के जवाब में मेतजुबा के उत्तरी सीमा समुदाय पर दर्जनों रॉकेट दागे हैं। चामा में कथित तौर पर चार सीरियाई मारे गए और कई लेबनानी नागरिक घायल हुए हैं। इस्राएली रक्षा बलों के अनुसार जवाब में इस्राएली बलों ने लेबनान के येतर में हिज़बुल्लाह के रॉकेट लॉन्चर पर हमला किया, जिसका इस्तेमाल पश्चिमी गैलीली पर बमबारी के लिए किया जा रहा था। आईडीएफ ने कहा कि आज शाम हमले में दागे गए कई रॉकेटों को हवाई सुरक्षा द्वारा रोक दिया गया, जबकि अन्य खुले क्षेत्र में जा गिरे। आईडीएफ ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट में कहा कि पश्चिमी गैलीली क्षेत्र में सक्रिय किए गए अलर्ट के बाद लेबनान से आए कई रॉकेटों का पता चलने के बाद कुछ को हवा में ही नेस्तनाबूद कर दिया। वहीं कुछ खुले क्षेत्रों में गिरे, लेकिन इनसे कोई हताहत नहीं हुआ। आईडीएफ ने यह भी घोषणा की कि 13 जुलाई को दक्षिणी गाजा पट्टी में हवाई हमले में हमास के सैन्य विंग कमांडर मोहम्मद देफ की मौत हो गई। तेहरान में हमास नेता इस्माइल हानिया की हत्या के एक दिन बाद इस्राइल ने डाइफ की मौत के बारे में पुष्टि की है। इधर हमास नेता इस्माइल हानिया और वरिष्ठ हिज़बुल्लाह कमांडर फुआद शुकर की हत्या के कुछ घंटे बाद बुधवार को इस्राएली पीएम benjamin netanyahu ने टिप्पणी की थी। उन्होंने कहा कि इस्राइल ने पिछले कुछ दिनों में दुश्मनों पर कठोर प्रहार किए हैं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।